इंद्रा है करनाटक से हमारे साथ स्वागत है इंद्रा आपका तैंक्यू जी अदाब हरकीम साब इंद्रा जी आदाब बताईए हाकीम साब में 2018 में MRI हुआ था वो ठीक आया था कोई डिस्क प्रॉब्लम नहीं नर्व प्रॉब्लम नहीं पर डॉक्टर में मेरे को पांच स्टीरोइड के इंजक्शन हजार जार मिलिग्राम के दिये और यह एक नर्व का एंटिबायोटिक इंजक्शन है वो मेरे को सूप न नहीं थी तो उसके बाद मेरी नस्य किछनी शुरू हो गई और मेरा बॉड़ी बहुत ज्यादा अकड़ चुका है और अभी अकड़ता जा रहा है तो अभी डॉक्टर ने बोला है कि नर्व सेल नहीं बन रहे तो इसका कोई जनानी में इलाज है जिन से नर्व सेल बने आता हूं आपको आप खुब गहर से सुनें और लिख लें देखिए जो अलसी आप समझती होंगी आपकी उम्र सतर साले अलसी लेना है 200 ग्राम और धनिया लेना है 100 ग्राम अलसी 200 ग्राम, धनिया 100 ग्राम और आपको लेना है हल्दी 50 ग्राम और 100 ग्राम आपको लेना है अस्वागंधा इसे हम अस्गंध कहते हैं अप अस्वागंधा कह सकते हैं और तो 100 ग्राम आपको लेना है गॉन सियाह यानि काला गॉन काला गॉन जरा नकली मिलता है समाल के लिजएगा और कड़वा होता है इन सब को आपको रॉ मैटेरियल ही लेना है पिसा पिसा आया कहीं से लेना किसी पर भरोसा नहीं करना पाउडर बनाए और एक ग्राम सुबह एक ग्राम दुपैर एक ग्राम शाम यानि एक बड़ा कैपसूल की बराबर समझ लिए एक ग्राम आप समझ सकते हैं अंदाज से तो यह खाना शुरू करें और यह जो रो मैटेरियल मैं आपको बता रहा हूं जितना भी हुआ यह पाच छे सो ग्राम यह खतम होते होते आपको फाइदा होना मुम्किन है चलिए नेक्स्ट कॉलर है शिवराद जैपूर से हमारे साथ स्वागत है आपका हालो जी बोली सवाल कीजिए पतला हूं कितनी उमर है दस बस अच्छा दिखिए आपके घर में कोई और भी सुन रहा होगा तो वो समझ लें कि एक दो खजूर दो अंजीर दो केले और रही सो तीन सो गिराम दूद इसका रूजाना आप शेक बना है और पिया करें अच्छे हाला आते हैं तो एक से ज़्यादा बार भी पी सकते हैं वना एक किलास तो पीना ही पीना है आप ये लेंगे तो आपको फाइदा होना मुम पुष्पा आपका हालो हालो जी बोली सवाल कीजी अपना मेरे बाए हाथ में जंजना हाट होती है बहुत ज्यादा अच्छा बाए हाथ को यूज कम करें इस्तमाल कम करें और मैं एक्सरसाइज बता रहा हूं आपको ऐसे मेरे कुछ देखें गवर से और रोजाना दो-दो-चार-चार मिनिट किया करें ये ऐसे दो-चार मिनिट रोजाना करनी है किस्तों में करें हम इस्टॉल्मेंट पर करें एक-एक मिनिट करके और एक ये ऐसे ऐसे खुब जोर-जोर से यहां तक लिया ये गर्दन अपनी ठोड़ी को ये किया करें मुझे अमीद है इसी से फाइदा हो जाएगा आपको मुझे अमीद है और इसके अलावा भी अगर दस दिन में दर ठीक ना हो तो गौन से आ लें काला गौन आता है बड़ा कड़वा होता है और आदा आदा गिराम दोनों टाइम खाने के बाद आप लिया करें आपको फाइदा मुमकिन है तो चलिए आपको फाइदा जरूर होगा बस आपको ये घरेलू उप्चार अपना जी नाम बताएए कहां से बात कर रही है जी सवाल कीजिए जी को अना खून की कमी मुझे है जी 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 को फाइदा खून की कमी की कई वजा होती है एक मेन वजा होती है हमारा लीवर अपना काम ठीक से नहीं करता और ये बहुत आसान भी है इसका इलाज अगर आप कर सकें तो और देखिए धनिया पदीना सुकावा धनिया सुकावा पदीना और साफ ये सब ब्राव मेटिज लेने हैं आपको धनिया पदीना सौफ और सौट ये चार चीजें सौसो गिराम और सौ गिराम या जिर सौ गिराम इसमें गॉन मौरिंगा मिला दें ये पाउडर बनाकर आप एक गिराम दो से तीन वक्त खाने से पहले खाया करें और गरम पानी पीएं तो आपके लिए बहुत बहु होगा ये सब रौ मैटेरियल आप लेंगे और इसके खतम होने से पहले आपको फाइदा होना मुमकिन है बलकुल इनके लिए कोई दवाई भी हो सकती हकीम साहब इनके लिए अगर ये एक सिर्का आता है और कम लोग जानते हैं और वो है सिर्का अलोवीरा का सिर्का अलोवीरा का जूस लोग पीते हैं अलोवीरा का इस्तमाल करते हैं लेकिन अलोवीरा का सिर्का कम लोग जानते हैं अगर दो तीन चमश सुबा शाम अगर खाया जाए पिया जाए ये सालन में सब जी मिलाकर अगर ले लिया जाए तो भी फाइदा मुम्किन है चलिए नेक्स कॉलर जुड़ गया हम से बात कर लेते हैं जी नमस्कार स्वागत है आपका नमस्कार जी नाम बताईए कहां से बात कर रहें बसंत करोड़े में पी से बात करना हूं हरदा जी सवाल कीजिए हम जाद में होते हैं पी किया जी नहीं कम अला है ज़ो कं समय मे उस यह था मैने में लिए कितना वड़ा बच्चा है थाड़े तीन साल काया जाता है थीक है जो बच्चे सात्में महीने में होते हैं वो भी काम्याब हो जाते हैं अगर उनकी आप पूरी रिपोर्ट हमसे शेयर करें हैं तो हम उनके लिए कुछ ना कुछ जरूर कर पाएंगे उनकी रिपोर्ट होंगी तो हमारे डौक्टर आपको फोन करेंगे और यह आप कर लिएगा तो यह उसकी वाटसब प्रें पर 20 में के लिए कोई 5 फायदेवाले बता सकते हैं पर आप आप अपने बेटे की बार 1 जो जरूर बता दिया जाएगा इसी के साथ next scholar से बात कर लेते हैं पूजा है हमारे साथ मतुरा से स्वागत है पूजा आपका हाँ जी सवाल कीजिए जी पूजा आप है लाइन पर क्या सर में दर्द है पेट में अजा अज्ड बता दीजे अपनी अज्ड मेरी एच अठारा साल की है और बहुत कम है आपकी एज रख सर में दर्द होता है कोई आपको जादे परिशान करता है घर में भाई बहन या कोई देखे सुबह को उठें और जब आप पेस्ट वगरा कर लें तो पिर आपको एक काम करना है दोगे आदा चमच से भी कम जीरा आदा चमच सौट और आदा चमच धनिया ये पानी में वालना है दो गिलास पानी में और जब ये आदा रह जाए तो इसको पीना है और इसका बचावा इसका फुजला होगा ये रखना ऐसी शाम को भी से पीना है आप हफता दूफता करेंगे तो आपको फाइदा मुम्किन है नेक्स्ट कॉलर है महेंदर अंबाला से हमारे साथ स्वागत है महेंदर आपका नमस्कार जी आदा महेंदर जी बताईए क्या सवाल है मैंने ना अपनी धर्मतिश के लिए कोई मडिशन भुआया था जो अभी आया नहीं है अच्छा किस चीज के लिए मैं अमराई करवाया था उनके सिर में नच कोई डॉक्टर साथ बोले थे कि सुकड़ा हुआ है इसकी वाज़ा से उनको चक्कर आते हैं ठीके एक्सरसाइज कराने लगे जो मैंने बताई थी एक्सरसाइज आँ जी एक्सरसाइज तो करते हैं वो देखकर करें दो-चार मिनट को जाना और और कमजोरी बहुत है ठीके कितने दिन हो गए आपको और किये मेडिसिन मेरे खाल में चार-पांच दिन तो हो गए रखुसाब ठीके हाँ आपको हमसे इस शिकायत हो सकती है कि थोड़ी लेट हो गई लेकिन आप दुबारा भी फोन करके उनको ठकाजा कर सकते हैं लेकिन जब भी आप तक दवा पहुंचेगी वो असली होगी हम लोग असली दवाओं का कारोबार करते हैं और फिकर मत करिए उन्हें पांच बार गरम पानी पिलाईए और चार-छे मिनट एक्सरसाइज जो मैंने आपको बताई थी वो कराया करिए आपकी धर्मपत्नी चल्दी ठीक होना मुमकिन है तो चलिए मेडिसन जल से जल आप तक जरूर पहुंच जाएगी और जो एक्सरसाइज यहाँ पे हकीम साहब ने आपको बताई थी वो अपनी धर्मपत्नी को जरूर करवा लिजेगा कोई भी रोख संबंधी प्रश्न आप करना चाहते हैं यह ऐसी बिमारी जो आपको लगता है कि आपके शरीर से जाने का नाम नहीं ले रही और आपने बहुत सारे ट्रीटमेंट करा लिए हैं लेकिन आपको कोई लाब नहीं मिल पा रहा है सब भी बाते आप लोगों को आज यहाँ पर बताये जा रही है तो जुडना चाहते हैं हमारे साथ या ठारे कारिकरम में जुडना चाहते हैं तो पोर्न उठाना एं मंटे कॉल करना है जो आपके सामें आपकी टीविस्क्रीन पर लगतार दिखाय जा रही है आई ये बात कर लेते हैं नेक्स्ट कॉलर से जिनमस्कार स्वागत है आपका बोले वह अम महाराथ से यह यह राज तो हमको कमर की दवा की यह होना था पूचना था कमर में दर्थ है किसके कितनी उमर है मरीज की उमर चोपन साल है हादी कि मरीज से बहुत ज्यादा मेहनत ना कराएं वजन अठाने का या पहुच्छा लगाने काम नहीं करें और अगर घर में वेस्टन ट्वालेट ना हो ऐसा कुर्सी वाला तो वो जरूर लगवाएं और घरे भी नुस्खे के तोर पर आप गौन सियाह ले सकते हैं काला सुबह आदा ग्राम शाम के लाएं और सो दो सो ग्राम खरीदेंगे तो खतम होने से पहले दाद का ठीक होना मुम्किन है चली नेक्स्ट कॉलर है निहारी का लखनाव से हमारे साथ स्वागत है आपका जी बोली एक में बढ़ रहता हूं पेट में ठीक है उम्र क्या है आप हम्रर्ण करें आपकाड ग्राम बारे बारे देदेर तो आपको फाइदा होना मुम्किन है चलिए तो आप इसका फाइदा अगर उठाना चाहती है तो जो अभी हकीम साहब ने आपको बताया है वो आपको करने हैं आज से ही अपनाने शुरू कर दीजेगा और रौ मटीरियल आपको लेके आना है और घर में ही पीसने हैं आपको जो भी यहां पे नुसके बताया जा रही है घर में पीसने हैं पिसे-पिसाय नहीं लाने हैं तभी आप लोगों को लाब मिलेगा अगर आप लोग कोई भी रौ मटीरियल हमारी कंपनी से मंगवाना चाहते हैं तो आप उसके लिए भी हमसे संपर्क साथ सकते हैं घरेलू न खत्म आपका एक-एक रोग हो सकता है जब आप लोग यूनानी पद्धिती से जुड़ते हैं जब आप लोग घरेलू उपचार अपनाते हैं इन नमबर्स पर संपर्क साथ दिये जो आपके सामने आपकी टीवी स्क्रीन्स पर दिखाये जा रही है